फ्रेंड सेंट एंजल की ऑनलाइन क्लास में आज हम हिंदी व्याकरण में UPSARG पढ़ेंगे। UPSARG में हम सबसे पहले जानेंगे, देखिए, शब्द निर्माण। शब्द निर्माण हमने आपको लास्ट वीडियो में भी आपको समझाया था, एक बार फिर से जानेंगे। शब्द भाषा परिवार की संपत्ति होते हैं। शब्द भाषा परिवार की संपत्ति होते हैं। क्या होते हैं? भाषा की संपत्ति होते हैं। किसके? उसके परिवार की। शब्द भाषा परिवार की एक संपत्ति होते हैं। भाषा परिवार में हजारों शब्द होते हैं। क्या होते हैं? हजारों शब्द होते हैं। और नए शब्द बनाने की प्रक्रिया निरंतर प्रवाहमान रहती है। हिंदी में शब्द निर्माण तीन प्रकार से होते हैं। कितने प्रकार से होते हैं? तीन प्रकार से होते हैं। नंबर एक, UPSARG द्वारा। नंबर दो, प्रत्यय प्रत्यय द्वारा। नंबर तीन, समास द्वारा। UPSARG देखिए सबसे पहले, जैसे आ आ प्लस कंठ, आकंठ। प्रत्यय में देखिए आई, पढ़ प्लस आई, पढ़ाई, पढ़ प्लस और समास में क्या बताया है एक बार देखिए, माता राजा की माता अर्थात राजमाता। तो एक बार देखेंगे फिर से UPSARG के बारे में कि UPSARG क्या होते हैं। UPSARG क्या होते हैं सबसे पहले देखिए उसकी परिभाषा। जो शब्दांश किसी शब्द के शुरू में लगकर उस शब्द का अर्थ बदल देते हैं या उसमें एक विशेषता लाते हैं, उन्हें UPSARG कहते हैं। UPSARG सभी बच्चे जानते होंगे, एक बार फिर से देखेंगे। जो शब्दांश किसी शब्द के शुरू में लगकर उस शब्द का अर्थ ही बदल देते हैं या उसमें एक विशेषता लाते हैं, उन्हें UPSARG कहते हैं। देखिए एक बार फिर से वर्ग वन में बी, अब इसमें आ, कुछ शब्दों में UPSARG हमारा क्या जुड़ा है, बी, लेकिन हमारा जो मूल शब्द है वो अलग-अलग है। और देखिए किस प्रकार वो अर्थ शब्द अलग-अलग बनते हैं और उनके अर्थ अलग-अलग होते हैं। जैसे यहाँ पर दिया हुआ है कार, हार, क्रय और देश, लेकिन हमने सभी में इसमें बी जोड़ा है। क्या जोड़ा है? वी। तो वी प्लस कार विकार, वी प्लस हार विहार, वी प्लस क्रय विक्रय, वी प्लस देश विदेश। इस प्रकार वर्ग टू में देखिए जिसमें प्र जुड़ा हुआ है, हमारे पास शब्द अलग-अलग हैं, हार, दान, हर, बल। तो इसमें सबने हमने प्र जोड़ा है, तो प्र प्लस हार प्रहार, प्र प्लस दान प्रदान। नेक्स्ट है हमारा देखिए वर्ग थ्री, वर्ग थ्री में देखिए सु जुड़ा हुआ है। बोध, मन, गम, गंध हमारे मूल शब्द हैं। और देखिए सु प्लस बोध सुबोध, सु प्लस मन सुमन, सु प्लस गम सुगम, सु प्लस गंध सुगंध। इस प्रकार अब आपको पता चल गया होगा कि किस प्रकार ये शब्दांश हमारे शब्द के आगे जुड़कर किस तरह से उसके अर्थ में परिवर्तन करते हैं। आपको यहाँ पर समझाया हुआ भी है। उपयुक्त वर्ग वन में दिए गए उदाहरण से स्पष्ट है कि कार, हार, क्रय तथा देश मूल शब्द हैं तथा विह उपसर्ग ही है। इस प्रकार वर्ग टू में दिए गए उदाहरण में हार, दान, हर तथा बल मूल शब्द हैं जिसमें प्र हमारा उपसर्ग जोड़ दिया गया है। ऐसे ही सेम वर्ग थ्री में दिए गए उदाहरण में बोध, मन, गम तथा गंध मूल शब्द हैं और सु उपसर्ग जोड़ दिया गया है, जिससे शब्दों के अर्थ बदल गए हैं या इनमें विशेषता आ गई है। आइए कुछ और उदाहरण देखते हैं। देखिए उपसर्ग उप और मूल शब्द हमारा हार, उपहार, परि प्लस इच्छा, परीक्षा। हार तथा इच्छा शब्दों में क्रमशः उप तथा परि उपसर्ग जुड़ने से उपहार तथा परीक्षा शब्दों की रचना होती है। इस प्रकार कहा जा सकता है कि उपसर्ग के जुड़ने से मूल शब्द के अर्थ में परिवर्तन या विशेषता आ जाती है। हिंदी भाषा में प्रयुक्त होने वाले उपसर्गों को निम्नलिखित चार वर्गों में विभाजित किया गया है या बांटा गया है। नंबर एक, संस्कृत के उपसर्ग। नंबर दो, हिंदी के उपसर्ग। नंबर तीन, उर्दू के उपसर्ग। और नंबर चार, उपसर्ग की भांति प्रयुक्त होने वाले अव्यय जो बदलते नहीं हैं। अव्यय आपने अपनी लास्ट क्लास में भी पढ़ा होगा। अव्यय वे होते हैं जो बदलते नहीं हैं, ऐसे ही वाक्य में प्रयोग कर दिए जाते हैं। उपसर्ग देखिए अति, अति का अर्थ होता है बहुत अधिक, तो इसके लिए हमने जोड़ा यहाँ पर अतिरिक्त, अत्यंत, अत्यधिक। उसी प्रकार अधि हमारा श्रेष्ठ या ऊंचा है। अधि, अधि मीन्स होता है श्रेष्ठ या ऊंचा। अधिनायक, अधिकार, अधिपति या कोई अध्यादेश। अभी हमारे किसके उपसर्ग चल रहे हैं ये? संस्कृत के। देखिए अ, अप, अव, अनु, अभि, उत। तो अ हमारा पूर्ण मूल शब्द है और तक भी। तो देखिए आहार, आगमन, आकंठ, आक्रमण, इस तरह से देखिए। अप मीन्स होता है गलत। जैसे हमने यहाँ पर आ का देखा, आ का मतलब है पूर्ण या तक, इसका अर्थ हमने पढ़ा पूर्ण तक। उसी प्रकार अप का अर्थ है गलत या बुरा, तो हमारा शब्द बना अपहरण, अपयश, अपवाद, अव्यय।
अब मीन्स होता है बुरा, हीन या नीचा। अवनति, अवकाश, अवशेष, अवगुण। अनु का अर्थ है बाद में, साम, समान, पीछे। तो उसके लिए हम क्या लिखेंगे? अनुसार, अनुवाद, अनुचर, अनुकरण। अभी से तात्पर्य है निकट, सामने, चारों ओर, विशेषता प्रदर्शन हेतु। तो अभिषेक या अभियान। उत मीन्स होता है ऊंचा, उत्कर्ष, उत्साह, उत्तम, उन्नति। अब आते हैं हमारे हिंदी के UPSARG. अध मीन्स होता है आधा, अधमरा, अधपका, अधखिला, अधकचरा। पर मीन्स होता है दूसरा, जिसका अर्थ हमने निकाला दूसरा, उसे शब्द बना हमारा परहित, परवश, परलोक, परोपकार। अ या अन, अभाव, जिसका अर्थ है अभाव या निषेध। अद्यूत, अचूक, अनमोल, अनजान। उ का अर्थ है अभाव, उऋण। स या सु का अर्थ है साथ या अच्छा, सरस, सगुण, सुनीति, सुसंस्कृत। क या कु का अर्थ है बुरा, कपूत, कुचाल, कुटिल। अब आते हैं हमारे उर्दू के UPSARG. गैर मतलब भिन्न, गैर कानूनी, गैर हाजिर, गैर सरकारी, गैर जिम्मेदारी। ना का अर्थ है नहीं, ना समझ, ना उम्मीद, ना दान, ना पसंद। बे का अर्थ है बिना, बेखटके, बेचारा, बेअदब, बेईमान। बा का अर्थ है साथ, बखूबी, बतौर, बदौलत, बनाम। बद से तात्पर्य है बुरा, बदसलूकी, बदनाम, बदतमीज, बदहजमी। अब आते हैं हमारे UPSARG जो प्रयुक्त होने वाले अव्यय हैं। UPSARG की भांति प्रयुक्त होने वाले अव्यय हैं। अंतर मीन्स होता है अंदर, अंतर्राष्ट्रीय। अधा मतलब नीचे, अधोगति, अधोमुख, अधपतन। सह मतलब होता है साथ, सहगान, सहयोग, सहपाठी, सहोदर। पुनर् मीन्स होता है फिर, पुनर्जन्म, पुनर्निर्माण। सत मीन्स होता है अच्छा, सज्जन, सत्कार, सत्पुरुष, सद्भाव। सम मतलब होता है समान, समकालिक, सम सामयिक। तो इस प्रकार से हमने संस्कृत के, हिंदी के, उर्दू के UPSARG को भलीभांति समझा। अब इन शब्दों को ध्यानपूर्वक समझेंगे, इनके अर्थ को जानेंगे और इनसे नए नए शब्द बनाने का प्रयत्न करेंगे।